आपना अफ यहल आप नगे गालें लेसे बांप ज़ीक ने बांप दो जाने जा मेंप गालेंड़क ऊजनंवाधुदे लुकें अन्ट रवीज़तव लेव पने योंक असलेह लुंक फर्याराम घीलावन आफ हे अले дост upfront अशोक गरूट जी अशोक जी आपका स्वागे देकारे करेमेंट जाएंगे कि आप एक टेक्निकल नौलेज के साथ ये एड्मिन की टॉप लेवल की जो पोश्ट दी जाती एक ड्रीम होता है डी आरेम डी आरेम मतलब एक बड़ा सा इलाका होता है और रेलवे डिवीजन रे यहां जो चार्ज लिया हमने उसमें प्रियोरिटी पैसिंजर अमिनिटी और लोडिंग बिकास जो हमारी अम्दाबाद डिविजन जो है वेस्टन रेलिवे का जो मुख्य करीब 45 परसेंट लोडिंग जो है हम लोग देते हैं तो नेचरली लोडिंग जो हमला कांडला और म उसमें इंपूर्मेंट और आगे रहे तो एक लोडिंग का हमारा टार्गेट है तता फिर स्टेशन के ओपर जो एमेनिटीज है पैसेंजर्स के लिए क्लिनलीनेस और केटरिंग इसमें भी सुधार लाने की कोशिश में जाहिए अश्रब जी गुजरात ओल्वेज कोई भी अचा है अलग अलग शेद रहो लेकिन अगर जहां तक रिल्वेज की बात आती है गुजरात ऑल्वेज यहां सबसे ज्यादा कह सकते है कि कमाओ उतर जैसा काम करता है उसमें भी हम्दाबाद डिवीजन ऑल इंडिया में अगर हम वेस्जॉन की बात करें और अगर स्टेट में बात करें वेस्जॉन में तक गुजरात बार बार आक्षेप होते रहे थे कि यह वेस्टन रिल्वे सबसे ज्यादा कमाई देने वाला वेस्जॉन उसमें भी खास करके गुजरात और उसमें भी हम्दाबाद डिवीजन क्या आपको लगता है कि कुछ और सुईध है जि कि जहां से जितना इंकम होता है नार्मली प्राफेशनलिजम की बात जब लालू जी मिनिस्टर थे और हर एक डिपार्टमेंट में भी होता है कि जहां से ज्यादा इंकम सोर्स मिलता है एक्विलिटी भी होनी चीए लेकिन जहां से ज्यादा सोर्स मिलता है थोड़ी तो अभी तो मैं नया हूँ बढ़ जो फीडबैक मिला है वहां पर भी जो हम लोगों ने मीटिंग की थी ट्रेडर से तो उन्होंने ये चीज को भी माना है कि हम लोगोंने गांदिनाम एरिया में तोड़ा ध्यान दिया है वहां में सुविदा जो है पैसेंजर्स के लिए भी और हमारे स्टाफ के लिए भी वहां पर इंप्रुमेट लाई है और हमारा आगे भी एफर्ट रहेगा जो लोडिंग डिविजन है तो वह भी जो सुपर सक्सेस एड्मिनिस्टेशन जिस मिनिस्टर ने किया था वह मिनिस्टर अभी डिपार्टमेंट के हैड नहीं है अभी जाके कोई और मिनिस्टर है ममता जीए क्या आप मानते मुझे मुझे मालूम है कि आप गवर्मेंट सर्वंट है एक जिम्मेदार अधीकारी है कह ना कहीं आप छूपाएंगे किसी बात को लेकिन मुझे बिलकुल ट्रांस्परेंट आंसर चीए दिल पर हाथ रखे आपको लगता है कि जो सिस्टम बनी थी लास्ट फाइव यर्स में क्या वो कंटीन्यू रहेगी या तो जैसे कि नया कोई मिनिस्टर आता है अपनी सिस्टम अपलाई करने जाता है ताकि जो सुधार की एक प्रोसेस चालू हुई थी वहाँ पर ब्रेक आती है डिरेक्शन नया आता है फिर स्पीड पकरने में टाइम लगता है तो थोड़ा बहुत वह मोड हो सकता है बट बेसिक इसे हम लोग का है एक तो गुड सरनी पैसेंजर्स की जो सेफ्टी है और सिकुरिटी है यह बेसिक मुद्धे है इसमें सस्टेंड एफर्ड करना एड्मिस्टेशन का काम है और जहां तक चेंज ऑफ बिनिस्ट्री यह मिनिस्टर है उसमें यह बेसिक चीजे तो चेंज नहीं होती है उसमें प्राश अगर मिनिश्टर बनका लेकिन जो बेजिक इस उनकी भी प्राइरिटी कि अगर आप देखेंगे अभी जो मिनिश्टर रस्टेट्मिट दिया है उसमें यहीं स्टेटमिन ॆँ कि कैटरिंग ठीक हो पंक्चलेटि ठीक हो सेकुरूटी और ये मुद्दे तो चली रहे है उसमें पहले भी जो मिनिस्ट्री थे उसमें भी ये मुद्दे थे उसमें कोई मुझे नहीं लगता कोई से अशुक जी वर्ल्ड की सबसे लॉंगेस्ट ट्रेक हमारी हिंदुस्तान रेल के पार से यहां फिर भी इतना पूरानी रेल का एक्सपिरियंस है चाहे हो एड्मिन प यहां पर इंप्लिमेंट होनी चीए वो यहां नहीं हो रही है आप मांते हैं इसमें ऐसा है कि इस मामले में आपको बता दू कि मैं रिसेंटली जर्मानी इटली और स्वीडन गयते नहुमर में मैं गय था और वहां का अब देखके मुझे जो मोका मिला है अपने जो प्रश इसमें हम लोगों ने बराबर की प्रगति की है कि वहां की त्यकनलिज्श वो हम लोग भी यहां यह तर लेकिन हमारी जो कन्स्टेंट और जो हमारी र Bailey कॉर्मेंट है जो डेवलब कांट्री के रिकॉर्मेंट इसमें काफी फरक है तो हम लोग विकाष जो वाल्यूम हम लोग डील करते हैं उतना वहाँ डील नहीं होता है उनकी ट्रेंज जो हैं लोग खाली रहती है इतना population नहीं है और जो high speed की बात आप कह रहे हैं उसमें कुछ इशू है कि उतने speed के track की जरुवत है हमको और अगर उस type का track है उसको dedicated corridor है high speed का उसकी जरुवत है क्योंकि हम लोग अभी जो corridor पे चलाते हैं उसमें goods 10 और passenger 10 makes चलती है तो उसमें फिर speed की restriction आ जाती है कहीं ना कहीं उसके लिए separate track अगर होगा तभी जाके उसकी जो geography technology है वो भी अलग रखने पड़ेंगी जैसे कारुख कम रखने पड़ेंगे straight फिर gradient फिर bridge मतलब पुरा designing जो है जिसके लिए ज्यादा खर्चा आएगा मतलब आपके हिसाब से कि इस हमारे country के जिस तरह से जोग्रफी या तो जिस तरह से अभी existing system है उसमें suddenly speed को introduce करना जो अभी बहुत जल्दबाजी होगी इसके प्रपर प्रांच ही लेकिन उसके अलावा भी जो इससे उसके लिए बात करेंगे छोड़े से प्रेक के बाद़ अभी जो डेलोप कंट्रिस का विजिट किया वहाँ पर बहुत सारा अभियास भी किया एक कुछ मेरे इसाब से रिसर्च करने के लिए गया होंगे कहीं ना कहीं वहाँ की system के साथ communication भी होगा study किया होगा आपने बताया कि speed के लिए जो हमारे track पूरा नया design बनाना पड़ेगा लेकिन कब तक expect कर सकते हिंदूस्तान की जनता हिंदूस्तान के रेलवे यूजर्स की यह जो टेकनिक है यह technology है speed वाली technology वो हिंदू साही speed वाली वो हिंदूस्तान को कब प्राप्त हो सकती है इसमें ऐसा है कि मुद्दा जो है अभी जो हमारा present track है उसकी जो capacity है speed के साफ से उसको हम exploit कर रहे हैं जितना हम उसको race कर सकते हैं क्योंकि जैसे मैंने बदा कि curvature का gradient का limitation है जो present network है उसको अगर high speed network करना है तो उसमें पूरा system चेंज करना पड़ेगा signaling track तो हमारा effort है की जो existing में कुछ speed वहां तक ले जा है जैसे 160 campaign जो potential है जो कर वेचर के साफ से तो हम लोगोंने कही जैसे डेली अगरा रूट है उसमें 140-160 तक ट्राइल्स लिए है और 140 तक वहां शताब दी और वो रन भी कर रही है तो इस सेसाफ से हमने जैसे यहां के भी division की हमारे जो track है जैसे परले 100 के MPS था अभी हमने 110 किया है तो उसको भी आगे 110 से जिसमें minimum input investment लगे ज्यादा investment न लगते उसको कुछ कुछिश हम कर रहे हैं आपने आपने बात के बात करी जादा उसके लिए फिर separate track और separate corridor की जो रहते हैं आपने आपने बात किया दिल्ली का शायद आपने जो अलग गुजरात के भार के स्टेट का बात किया आगे में बात वहीं एक्टर कहती है जब भी clear होता है रेज बजेट में जब भी कोई facilities होती है तबी कितने सालों से यही एक आक्षे लगा लेता है हिल्वे मत्रा लेबर कि गुजरात के साथ हर वक्त अनिया होता है चाहे वो बात है अगर headquarter बनाने की रमदाबाद headquarter की डिमांड है रमदाबाद मुंबई के बीच में तीसरे ट्रेक बनाने की बात है यह बरसों से चले जाती है आज तक किने मिनिश्टर बदल के या तो एडिनिश्टर जो भी आया क्या आपको लगता है कि being a DRM you have to take some initiative do you feel that कि normal जो एक government officer है उपर से जो order आता है कहीं initiative कोई एक officer को लेना पड़ेगा लगता है आपको आपने बात कहीं कि जो network का improvement है जो जरूरत है इस division की उसके बारे में हमने जरूर कुछ अभी मेरा एक मेने का है समय वार में जरूर कुछ हमने proposal सोचे है और विकाज यह division जो है आप पताए कि यह goods loading division है तो goods traffic का improvement कैसे है इसके उपर ज्यादा हमारा थ्रस्ट है पैसेंजर का जो speed करेंजिंग मैंने बदाए कि 100 का 110 कर रहा है जो speed restriction के वज़े से जो जगा जगा असुविदा हो जाती है टेंगो उसको improve करने के लिए हमारा action plan है जो speed existing system में यह बढ़ा सा कते हैं सुविदा की बात करें अगे अ तो यह तो मानना पड़ेगा कि सुविदा है पहले से थोड़ी बहतर है लेकिन अभी भी कौन से कौन से खास करके area of improvements है जिसमें आपको लगता है कि यहां इससे भी बहतर हो सकता है मैं पैसेंजर की सुविदा के बारे में बात कर रहा हूं पैसेंजर की सुदा के जैसे अमदापाद है गांधी नगर है साबर मती है तो मुझे लगता है कि यह तो continuous process सुदार का one time तो नहीं है अभी आपने गांधी नगर का station देखा होगा इतना बड़ा बना है compared to traffic मलब काफी अच्छी सुविदा है और हमारे यहां पे भी improvement plan है अमदापाद के लिए और कुछ future भी improvement plan है कि जैसे अगर यह कुछ gauge conversion हो जाता है अमदाबाद महसाना का तो हमारा यहां का mg track जब convert हो जाएगा तो वहां पे जो second entry जो है उस तरफ से हम देने का प्लान कर सकते जिसमें congestion कम हो जाएगा traffic का और साबर मती भी एक station terminal station करके तो प्रॉपर अमदाबाद का लोड तर stadia war crowded है उसमें इसी तरफ से हमने प्लान पूर और भी जो station है महसाना अशुक जी nuisance value के हिसाफ से railway department बरसों से बदनाम होता हुआ है railway platform railway track railway department में अंदर आती track के आजू-बाजू वाली जो जगह है वहां पे जो अनितिक काम होते illegal कारोबार होता है उसके लिए railway department पे हर वक्त कुछ दिनों के बाद कुछ महीनों के बाद बार बार ये आक्षे बोदा रहता है कि आपको लगता है कि इस में सुधार की अशुक गरूड जब यहां बैठे है तो एमदाबाद डिविजन के लोग इतने अस्वस्त हो जाए कि आने वाले दिनों में ये एरिया में भी इस पर से आर्पिया उसको हमने इंस्ट्रक्शन दिये है इस बारे में कि जो आइंटे सोशल अक्टिविटी जो स्टेशन एरिया में थे उसको कंट्रोल करने के लिए बाई वे बाई वे अफ वुटिंग टिविलेंस और बीज बीज में जो रेट सोगारा करके सो एज सिव अजरात की बात आती है और एमदाबाद रेलवे स्टेशन की बात आती है कभी भी थ्रेटन कोई मैसेज आता है तो ज्यादातर और या तो कोई पडोशी देश में कहीं पे भी कुछ हाथसा होता है या तो हिंदुस्तान के कोई भी इलाके में होता है सबसे पहले जो भी सव अम्दाबाद शेहर भी आता है और बिल्कुल स्वाभावी के कि अम्दाबाद रिल्वे स्टेशन भी समवेद अन्शिल उस जगा पे आ जाता है सुरक्षा के मामले में जिस तरह से सीसी टीवी लगा है लेकिन उसको मॉनिटर काला कोई नहीं है या तो सीसी टीवी जितने लगे उतने काम नहीं करते कि आपको लगता है कि अम्दाबाद रिल्वे स्टेशन के साथ साथ गुजरात के आपके डिविजन में जितने भी आते वहां पे ये सब सुरक्षा के उपकरोनों का प्रॉपर मॉनिटरिंग होना या तो इससे भी और को है उसको कुछ इंप्रॉमेंट करेंगे जैसे हम खुट है जो भी हभी हो एडिकोट है अभी एड प्रेजेंट उसको कुछ हम अफजर करेंगे उसके बाद उसको सुदार लाने का जो भी स्कोप है उसमें सुदार लाएंगे उसमें सुदार लाएंगे उसमें सुदार बात करेंगे अश्रुप जी यहां पर रोकूंगा बात करने की छोड़े से बरिक्वाद श्रक्मित्रों खुब रस्प्रत तबा कामा छेना आउनारा दीवसों मा कया कया प्लान छे खासके नम्दावाद डिवीजन नी अंदर इंप्रूमेंट नाते बात करी श्रक नाकला व बात करेंगे अश्रुप जी आपने बताया कि अभी तक आपको लगता है कि यहां पर जो भी सुवीधा है खास करके सुरक्सा उपकरनों की वो एडिकेट है और अगर जरूरत लगी तो आप उसको बढ़ाएंगे एक टेक्निकल मुद्धा भी आता है कहीं न कहीं बरसो से रेलवे डिपार्टमेंट में जो ट्रेडिशनल सिस्टम बनी हुई है जो एक जमाने की थी अभी आज बदलने की जरू होते हैं एक एक एक्जम्पल देता हूँ जैसे कि अमदाबाद में आया हुआ गांदी कराम रेलवे स्टेशन वो भावनगर डिवीजन में आता है यहां का अगर कोई भी इस्यूस है अगर गांदी कराम रेलवे स्टेशन पे अगर कोई भी पैसेंजर को रेलवे यूजर को रेल यूजर को अगर कुछ कंप्लेन करनी है तो बात आती है सिधा भावनगर डिवीजन म अब मानते हैं कि इस टाइब की जो भी कुछ बर्सों से जो चली आती सिस्टम है उसमें सुवीधा के लिए बदलाओ करना चीए यहां से कुछ सजेशन आप सकते हैं यह जो मुद्दा है यह जब दो डिविजन का जुरिडिक्शन का वह इशो रहता है वो बहुत जग आता है यहां तो डिविजन है कभी तो स्टेट का भी आता है यह जो इसमें बता जोगरोफिकली कभी-कभी यह सिच्चन हो जाता है और वह तो भी बताएंगे कि जो थर्ड स्टुडेंट का है बच्चा उसे भी मालूम पढ़ागा कि ये जोग्रोफी में कहीं गल्ती किये ने जैसे मैं पर तो बंबे का उधरान दूंगा कि जैसे सेंटरल वेस्टन रिल्वे है जोग्रफी के लिए तो बहुत नजदीक है लेकिन एद्मिस्टेटिवली जो है हमको वो अलग रखना पड़ेगा तो जो स्टेशन जैसे दादर स्टेशन तो दोनों तरफ है तो उस त ख्याल रखते है इसा कुछ जैने लगता कि हम लोग इस बिकास अब दिस रिजन वी डिफरेंशेट विट इन दे टू स्टेशन अशोग जी अभी अभी वैकेशन का माहौल अभी लोग अपनी वैकेशन में मस्ती करका है बहुत लोग ने रेलिवी की इस्तेमाल भी किया हो सबकी एक प्लेन होती है गुमने जाने वाले सबसे ज्यादा हम है सूबे आठ बजे जब कंप्यूटर खुलता है पहला ही नंबर हमारा होता है और सिधा वेटिंग चार नंबर की टिकेट मिलती है ऐसे जो एजेंट है इलिगल टिकेट बैशने वाले या तो बुग करवान यहां पर आप जहां पर बैठे हो उस पोस्ट पर बैठे हुए हड़िया के सामने एक यह भी एक परशना सबसे बढ़ा रहता है ऐसे लोगों को कंट्रोल करने के लिए अश्रोग जी का इक्शन प्लाग है इस मामले में तो यह कि हमारे जो अथराइस्ट एजेंट है और उ इस में हम लोग जो अनाथराइस ले में कोई करता है उसके उपर ड्राइव चलती है स्कौर्ट का जो उसमें कोशिश करते जितना इसको कंट्रोल करे और मुझे लगता है कि अभी इस मामले थोड़ी लोगों को सुविधा काफी होगे जगा जगा प्यारे स्कुले हैं अभ कि लोगों को ज्यादा इन डिस्टंस का भी यह वजय से भी अंभवाडी में सानंध है सिथपूर है यहां के पोस्ट आपिस में भी हमने प्यारेस दिये वे वह अभी शॉटली कमिशन हो जाएंगे तो उस हीरा के लोगों को एपरेशलिविटी हो जाएगे तो इसमें यह एक इंडारेक्क मेजर है तो तो कंट्रोल दी इलिगल सेल तो इससे और भी कुछ स्टेप्स हैं हम लेंगे अफसर पहले जो भी आए हाड स्टेप्स करीबन एक दो ऑफिसर हैं बहुत हाड स्टेप्स यह से कास करते हैं जो इलिगल कूली जो वहां पर होते थे उनके बारे एक ऐसा अंदाबाद नम्हें के एक सामपल परूब किया था कि असरे से भी हो सकता है यह अश्रोग जी का वर्किंग स्टाइल के स्टेप्स है कि बहुत पूल रहते हैं यहां फारिंग जादबा होता है बहुत नजदीक आपके आजू-जू आपके नीचे हाथ वोले यह स तो टीम वर्क होता है तो टीम जब तक आपके साथ में नहीं है तो आपको एंड रिजन नहीं बिलेगा तो एक टांसफरेंसी क्लारिटी भी होना चाहिए डाउन बिलो तो उसमें मुझे लगता है कि वो ज्यादा एफेक्टिव होता है और अल्टिमेटली जो अर्गनेशन का एक टारगेट है एम है वो अच्यू करने में सुधा होती है डियरेम जो भी बनता है उसको कोई भी जगा पेचा है अमदाबाद डिविजन और बाकी को भी डिविजन यूनियन का बहुत टेंशन रहता है यूनियन के बहुत सारे डिमांडे भी आती है उनको सैटिस्वा यहां पे भी है जो आपने सवर किया उसमें तो यह कि इस फ्रंट पे ज्यादा दिक्कत नहीं होगी यहां के जो लोग है जिसमें तो हमारे यूनियन के भी आते हैं स्टाप भी आता है आप लोग भी है तो बड़े पॉजिटिव एक्टिटूड के हैं तो उसमें जो भी सम की फिल हो रहा है और उसमें कोई ज़्यादा कठिना यह नहीं आना चाहिए ओके अशोग जी इस बजेट में क्या आपने यहां से डिमांड या तो आप क्या चाहते है कि इस डिविजन के लिए क्या कुछ डिक्लिर किया जाए मुझे मालूम है कि यह सीधा उनका जवाब द प्रपोजल में हमने कुछ एक दो प्रपोजल के बारे में सीरियसली यह किया है एक तो जैसे अमदाबाद महसाना जो गेज कनवर्शन है जो अभी काफी सालों से पंडिंग है अगर यह हो जाए तो इसका फाइदा डिविजन को ज़रूर होगा कंजेशन जैसे मैंने पहले अगर निकल जाता है तो एक सेकंड एंट्री भी जो है अमदामा स्टेशन को मिलेगी और कुछ गुट्स ट्रफिक जो है जो कोई बाइपास लाइन जो है जो है तो गुट्स ट्रफिक यहां न एंटर करें सीधी बढ़ोदा निकल जाए गुट्स बाइपास के लिए भी हम लोग अभी यह गया नहीं बट एक विचार है कि अगर होगा तो अच्छा रहेगा और बाकी भी जो गुट्स डबलिंग के परपोजल है उदर गान्वी धाम तो उसमें प्लैनिंग स्टेज में है उसको थोड़ा और मुर्थ सरुक लाना पड़ेगा होके हसुझ जी और खास करके अगर बात बताए हम परसनल थोड़ी बात करते हैं आप यहां पर आये हैं और क्या कौन आइडल थे आपकी आपकी लाइफ में नहीं जैसे DRM पोस्टिंग जो है एक रेलेवन के लिए एक बड़ा माइलस्टोन रहता है अच्वमेंट जो करियर का सबसे महतपुर्न अच्वमेंट माना जाता है जिसमें शिस्टम को कुछ आप इंपूर्व करने का या कुछ देने का सोच सकते हैं तो इससाफ से यह पो कुछ सफल करने कोशिश करेंगे तो इससाफ कोई स्पेसिविक तो व्यक्ति नहीं है अशुक जी कैसे मूड फ्रेश करते है इतना काम में कंटालने के बाद कैसे मूड फ्रेश करते हैं इसमें मनें कुनगा कि थोड़ा मैं स्पिरिचल में इंटरेस्टा हूं तो मेडिटेशन एक मेरा रविय यह है कि परगेटिंग दी रिलाक्सेशन तू मेडिटेशन और अफकोर्स समें इंटरेन्मेंट वाचिंग टीवी और नियूस्पेपर इडिंग तो रिल्यू फ्रम दी वर्क प्रेशर मेरे इसाफ से आप मेडिटेशन है तो साथ में सफ म्यूजिक का भी शोग होगा आपको जी आँ बलकुल सेख आपने म्यूजिक का है जो ओल्ड म्यूजिक है किशोर कुमार का सबसे पसंदीदा गाना कौन सा था एक आपकी कसम का गाना है जिन्दगी के सफर में गुजर जाते जो थोड़ी एक आपकी आवाज सुनना चाहेंगे हम कोशिश कर लेंगे हम सेन कर लेंगे थोड़ा सा एक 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 लाइए जिन्दगी के सफर में गुजर जाते है जो माका वो फिर नहीं आते वो फिर नहीं आते तैंक्यू एरी मच असोग जी तैंक्यू एरी मच दर्सक्तिरों जोईते प्रमाणे अशोग गरूडे के बेलकुल एक एवी पोस्ट DRM नी पोस्ट एमने की दूदे प्रमाणे के एक खुबज महत्वनी पोस्ट कारण के एक अक्खू डीवीजन ने ध्यानमा राखवान होई छे एड्मीन साथे साथे घणाबता प्रश्णनों सामनों पन करवान होई छेने एमापन जारे गुजरात जेवा विक्सित राज्य नी अंदर जापेक शापन वदू होई छे तेवी जग्याए DRM बनी नावाई छे शोग गरूडी ना आशा राख्या बड़े क्या शोग गरूडी जीना जेपन टेनों अर्शे तेनी अंदर अंदावा डीवीजन नों घ है